Love Jihad के मामले में रीवा की Sana Khan इंदौर में गिरफ्तार। हिंदू लड़कियों का धर्म परिवर्तन कराकर मुस्लिम लड़कों से शादी की साजिश करने का आरोप।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
मध्यप्रदेश के रीवा जिले की निवासी Sana Khan को Indore Police ने गिरफ्तार किया है। उस पर Love Jihad को बढ़ावा देने का आरोप है। सना हिंदू लड़कियों की मुस्लिम लड़कों से शादी का लालच देती थी, उन्हें Blackmail भी करती थी। इंदौर की Khajrana Police ने Love Jihad और ब्लैकमेलिंग के मामले में उसे गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक उसने सलीम खान नाम के युवक से शादी की है। वह मूलतः रीवा की निवासी है। Sana Khan इंदौर में इवेंट मैनेजमेंट का काम करते हुए Love Jihad को बढ़ावा दे रही थी। Indore Police ने उसे गिरफ्तार किया है। पुलिस की पूछताछ में उसने अपना नाम 3 बताया है: रफीकू निशा खान, Sana Khan और पायल खान। वह इंदौर में लॉ की छात्राओं पर धर्म परिवर्तन का दबाव बना रही थी। पुलिस के मुताबिक वह मुस्लिम लड़कों से हिंदू लड़कियों की शादी कराने के लिए कई तरह के लालच भी दे रही थी। Love Jihad और ब्लैकमेलिंग के मामले में उसे Khajrana Police ने पकड़ा है। एक लॉ छात्रा द्वारा इस संबंध में पुलिस में शिकायत की गई थी। छात्रा गोयल विहार कॉलोनी में सहेली और अपने भाई के साथ रहकर कानून की पढ़ाई कर रही है। उसने पुलिस को बताया कि Sana Khan नामक युवती उस पर धर्म परिवर्तन का दबाव बना रही है, जिसके बाद पुलिस ने सना को गिरफ्तार किया और मामले की तहकीकात प्रारंभ की। Khajrana Police द्वारा Love Jihad और ब्लैकमेलिंग के मामले में उसे गिरफ्तार करने के बाद उसके संपर्कों की जांच करने के लिए कॉल डिटेल खंगाल रही है। पुलिस से की गई शिकायत में लॉ की छात्रा ने बताया कि Sana Khan द्वारा तरह तरह के प्रलोभन भी दिए जाते थे। वह कहती थी कि मुस्लिम वर्ग के अमीर घरानों के लड़कों से शादी करवा देगी, जिसके बाद काफ़ी धन मिलेगा। इसके साथ ही बच्चों को भी शिक्षा में लाभ मिलेगा। छात्रा ने पुलिस से की गई शिकायत में यह भी कहा है कि उसको और उसकी सहेलियों पर मुस्लिम बनने का दबाव सना द्वारा बनाया जा रहा था, जिसके बाद लोकेशन ट्रेस कर पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया। Indore Police का कहना है कि शुरुआती जांच में सना गुमराह करती रही, किंतु बाद में मामला साफ हो सका। सना ने पुलिस को बताया कि उसने पहले लॉ के छात्राओं की जानकारी जुटाई, फिर उनसे संपर्क स्थापित किया। सना पहले उनसे सामान्य बातचीत करती थी, किंतु बाद में वह धर्म परिवर्तन करने के लिए दबाव बनाने लगी। इसके साथ ही मुस्लिम लड़कों के साथ शादी करने का लालच भी वह दे रही थी। पुलिस को यह भी जानकारी मिली है कि सना इंदौर में इवेंट मैनेजमेंट का काम करती है। उसके संपर्क में 40 से अधिक लड़कियां हैं। पुलिस को शक है कि वह अन्य लड़कियों को भी इसी तरह के प्रलोभन दे चुकी है। Indore Police सना की गतिविधियों के संबंध में जानकारी जुटा रही है।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.